जंगल में एक बड़ा सा स्कूल था। इस स्कूल में जंगल के सारे नन्हे पक्षी पढ़ते थे। इस स्कूल में रानी कौवी भी टीचर हुआ करती थी और वे नन्हे पक्षियों को अच्छी शिक्षा देती थी। एक दिन की बात है, एक दिन कालू कौवा रानी कौवी से कहता है,
रानी, मुझे तो समझ में नहीं आता, तुम्हें कोई भी काम तो सही से आता ही नहीं है, ना तुम्हें अच्छा खाना बनाना आता है और ना ही कुछ और। तुम नन्हे पक्षियों को स्कूल में कैसे पढ़ा लेती हो? कालू जी, इस तरह की बातें करके मेरा दिमाग ना खराब किया करो। मैं जो बच्चों को स्कूल में पढ़ाती हूँ और इसकी सैलरी से ही आप भोजन खाते हैं। रानी, अब तुम मुझे अपने पैसों का घमंड दिखाओगी। अगर ज्यादा बोला ना तो मैं तुम्हें अपने घोंसले से बाहर निकाल दूंगा। ये बात तुम याद रखना कि ये घोंसला मैंने बनाया था।
रानी कौवी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वे अपने बेटे राजू कौवे को लेकर स्कूल चली जाती है। रानी कौवी नन्हे पक्षियों को पढ़ा रही होती है कि एक चिड़िया का बच्चा रानी कौवी से कहता है,
टीचर टीचर, अभी आपने ये जो समझाया है ये मुझे समझ में नहीं आई, आप मुझे दोबारा समझा दें।
बस फिर क्या था, रानी कौवी को पहले से ही कालू कौवे की बातों पर गुस्सा आ रहा था और अब इस नन्हे चिड़े की बातों पर रानी कौवी को और भी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है।
क्या कहा तुमने? क्या मैं तुम्हें पागल दिख रही हूँ जो मैं तुम्हें बार बार समझाऊं? जब मैंने एक बार तुम्हें समझाया तो तुम्हारे समझ में क्यों नहीं आई?
फिर रानी कौवी उस नन्हे चिड़े को बुलाकर उसे एक लकड़ी से मारने लगती है।
टीचर टीचर, आप ये क्या कर रही हैं? आप सोनू चिड़े या किसी भी बच्चे को नहीं मार सकती हैं। स्कूल में किसी भी बच्चे को मारना बहुत सख्ती से मना है। मानो चिड़े, अगर तुमने ये बात किसी को भी बताई तो मैं तुम्हें इससे भी ज्यादा बुरा मारूंगी।
फिर वे मानो चिड़ा बहुत ज़्यादा डर जाता है और चुप हो जाता है। इस तरह कालू कौवा रानी कौवी को रोजाना ही गुस्सा दिलाता और रानी कौवी अपना गुस्सा स्कूल में आकर नन्हे मासूम पक्षियों पर उतारती थी। एक दिन इस स्कूल के मालिक उल्लू सेठ अपने स्कूल में आते हैं।
रानी कौवी, मैंने देखा है आप नन्हे पक्षियों को बहुत अच्छी शिक्षा दे रही हैं, लेकिन आप इन नन्हे पक्षियों को मारती तो नहीं है ना? अरे नहीं नहीं उल्लू सेठ, मुझे तो ये नन्हे पक्षी बहुत अच्छे लगते हैं, तो भला मैं इनको क्यों मारूंगी? आप इन बच्चों से ही पूछ लीजिए। अच्छा तो फिर मुझे बताओ बच्चों, क्या ये रानी टीचर आपको मारती तो नहीं है ना?
नहीं नहीं, रानी टीचर तो बहुत अच्छी हैं, ये हमें बहुत अच्छी शिक्षा देती हैं। देखा, मैंने आपसे कहा था ना, मैं भला इन बच्चों को क्यों मारूंगी, ये इतने मासूम जो हैं।
और फिर उल्लू सेठ वहां से चले जाते हैं। अगले दिन कालू कौवा फिर से रानी कौवी पर गुस्सा करने लगता है।
पापा, आप मम्मा को नहीं डांटो, मम्मा इतना बुरा भी खाना नहीं बनाती हैं। राजू, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? मैं इतना बुरा नहीं, लेकिन बुरा खाना बनाती हूँ। तुम स्कूल चलो, वरना ये कालू जी तो तुम्हें हमेशा गलत शिक्षा ही देंगे। वैसे भी अगर तुम्हारे पापा पढ़े लिखे होते तो ये इस तरह घोंसले में आराम नहीं कर रहे होते। ये आज मेरी तरह स्कूल में पक्षियों को अच्छी शिक्षा दे रहे होते। रानी, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? मैं जाहिल हूँ, तुम मुझे अनपढ़ गवार कह रही हो। हाँ तो हो ही अनपढ़ गवार, इसमें कोई शक है क्या? देखो रानी, मुझे गुस्सा ना दिलाओ, वरना मैं अभी के अभी तुम्हें तुम्हारे मायके छोड़ आऊंगा। बस करो बस करो, अगर मुझे गुस्सा आ गया ना तो मैं तुम्हें तुम्हारे ही घोंसले से बाहर निकाल दूंगी।
फिर रानी कौवी राजू कौवे को लेकर स्कूल चली जाती है।
नन्हे पक्षियों, आज मैं आप सबको सच के बारे में बताऊंगी। चाहे कुछ भी हो, कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, लेकिन हमें हमेशा सच का ही साथ देना चाहिए। झूठ तो हमें कभी बोलना ही नहीं चाहिए, क्योंकि एक ना एक दिन झूठ हमारा खुल ही जाता है। और वैसे भी एक झूठ बोलकर हमें आगे सौ झूठ और बोलने पड़ेंगे, इसीलिए हमें हमेशा सच का ही साथ देना चाहिए। तो नन्हे पक्षियों, आप सबको समझ में आ गई ना मेरी बात कि हमें हमेशा सच ही बोलना चाहिए। टीचर, अगर झूठ नहीं बोलना चाहिए तो कल आपने उल्लू सेठ से इतना बड़ा झूठ क्यों बोला था कि आप हमें नहीं मारती हो? मानो चिड़े, मैं तुम्हें देख रही हूँ, आजकल तुम्हारी जबान कैंची की तरह तेज चल रही है। अब तुम अपनी टीचर को झूठी कहोगे, मैं तुम्हें अभी बताती हूँ।
फिर रानी कौवी मानो चिड़े को गुस्से में जोर जोर से मारने लगती है। जब मानो चिड़ा स्कूल से आता है तो इसे बहुत तेज बुखार हो जाता है। मीनू चिड़िया तो काफी ज्यादा परेशान हो जाती है।
हाय रे मानो चिड़े, ये तुम्हें आज इतना तेज बुखार कैसे चढ़ गया है और तुम्हारे परों पर ये निशान कैसे हैं? मम्मा, हमारे स्कूल में जो टीचर हैं रानी कवि, वे बिल्कुल भी अच्छी नहीं हैं। वे हमेशा हम पक्षियों को लकड़ी से मारती रहती हैं और आज इन्होंने मुझे बहुत बुरी तरह से मारा है। क्या ये तुम क्या कह रहे हो? रानी कवि ने तुम्हें इतनी बुरी तरह से मारा है कि तुम्हें बुखार चढ़ गया है। स्कूल के मालिक उल्लू सेठ जी ने तो मुझसे कहा था कि नन्हे पक्षियों को बिल्कुल भी नहीं मारा जाता है, फिर उस टीचर ने तुम्हें इतनी बुरी तरह से क्यों मारा है?
मैं कल ही जाकर तुम्हारी टीचर की खबर लेती हूँ कि बच्चों को इतनी बुरी तरह से कोई मारता है भला।
अगले दिन मीनू चिड़िया मानो चिड़े को लेकर उल्लू सेठ के पास आती है और रानी कवि भी वहीं पर होती है।
उल्लू सेठ, आप अभी के अभी इस रानी कवि को अपने स्कूल से निकाल दें। ये नन्हे पक्षियों को इतनी बुरी तरह से मारती है कि इन्हें बुखार चढ़ जाता है। रानी कवि, ये मीनू चिड़िया क्या सच कह रही है? अरे नहीं नहीं मीनू चिड़िया, ये तुम्हारा बेटा बहुत झूठा है। कल मैंने इसे झूठ बोलने पर डांटा था कि हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, और ये मुझसे बदला लेने के लिए तुमसे और उल्लू सेठ से मेरे बारे में झूठ कह रहा है। मेरा यकीन करो, मैंने तो आज तक कभी भी किसी भी नन्हे पक्षी को नहीं मारा है। मीनू चिड़िया, रानी कवि एकदम ठीक कह रही है, बच्चे अक्सर झूठ बोल जाते हैं। रानी कवि को मैंने कभी भी नन्हे पक्षियों को मारते हुए नहीं देखा है।
उल्लू सेठ मीनू चिड़िया की बात नहीं मानते और मीनू चिड़िया अपने मानो चिड़े को लेकर वहां से चली जाती है।
मेरा मानो चिड़ा मुझसे कभी झूठ नहीं कहता है। मुझे रानी कवि की बात पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। वे रानी कवि ना जाने झूठ बोलकर कितने नन्हे पक्षियों को इतनी बुरी तरह से मारती होगी। बस अब मुझे रानी कवि की सच्चाई उल्लू सेठ के सामने लानी ही होगी, ताकि आइंदा कोई भी टीचर हमारे नन्हे पक्षियों को ना मार सके। मानो चिड़े, कल तुम स्कूल जाना और अपने दोस्त राजू कौवे के साथ लड़ाई कर लेना, बाकी का सब मैं संभाल लूंगी। ठीक है मम्मा, परंतु अब कौवी आंटी हमारी टीचर नहीं रहनी चाहिए। हाँ मानो चिड़े, ऐसा ही होगा। बस मैंने तुम्हें जैसा समझाया है, कल तुम स्कूल जाकर बिल्कुल वैसे ही करना।
अगले दिन मानो चिड़ा स्कूल चला जाता है और रानी कवि सब पक्षियों को पढ़ा रही होती है।
राजू कौवे, कल तुमने मेरी एक बुक मेरे बैग से चुराई थी, मेरी बुक मुझे वापस करो। ऐसे किसी की भी चीज कभी चोरी नहीं करते हैं। मानो चिड़े, मैंने तुम्हारी कोई भी बुक नहीं चुराई है, तुम्हें कोई और नजर आया होगा। नहीं नहीं, वो कोई और नहीं बल्कि तुम ही थे। तुम चोर हो राजू कौवे, चोर हो तुम। ये कौन पक्षी लड़ाई कर रहा है? ये किसकी आवाज आ रही है मुझे? मम्मा मम्मा देखो ना, ये मानो चिड़ा मुझे चोर बोल रहा है।
दूसरी तरफ मीनू चिड़िया उल्लू सेठ के पास आती है और उनसे कहती है,
उल्लू सेठ, बस एक आखिरी बार मेरे साथ रानी कवि की क्लास में चलें और रानी कवि की सच्चाई देखें।
फिर मीनू चिड़िया और उल्लू सेठ रानी कवि की क्लास के बाहर आते हैं और खिड़की से क्लास के अंदर झांकने लगते हैं।
मानो चिड़े, तुम मेरे बेटे को चोर कह रहे हो। अब मैं तुम्हें इतना बुरा मारूंगी, इतना बुरा मारूंगी कि कल से तुम स्कूल भी नहीं आ सकोगे।
फिर रानी कौवी मानो चिड़े को एक लकड़ी से बहुत बुरी तरह से मारने लगती है। उल्लू सेठ और मीनू चिड़िया भी फौरन क्लास में आ जाते हैं।
रुक जाओ रानी कौवी, मैंने आज तुम्हारी असलियत देख ली है कि तुम कितनी बड़ी झूठी हो। आज से तुम मेरे स्कूल की टीचर नहीं हो, निकल जाओ मेरे स्कूल से। अरे नहीं नहीं उल्लू सेठ, बस मैं तो मानो चिड़े को थोड़ा डरा रही थी, मैं तो प्यार से मार रही थी। मम्मा, आप कुछ दिनों पहले हमें सच बोलने की शिक्षा दे रही थी और आज आप खुद ही कितना झूठ बोल रही हो। हमारी टीचर झूठ कह रही हैं, हमारी टीचर झूठ कह रही हैं, ये हमें बहुत मारती हैं। रानी कौवी, तुमसे ज्यादा समझदार तो तुम्हारा बेटा राजू कौवा है। आज राजू कौवे ने ही एक टीचर को सच बोलने का सबक पढ़ा दिया जो तुम कभी नहीं भूलोगी। रानी कौवी, आज से तुम मेरे स्कूल की टीचर नहीं रही, निकल जाओ मेरे स्कूल से। मैं खुद ही इन नन्हे पक्षियों को अच्छे से पढ़ाऊंगा।
फिर रानी कौवी बहुत ही शर्मिंदा होकर वहां से चली जाती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए और हमेशा सच का ही साथ देना चाहिए। अगर आप सबको ये कहानी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जंगल में एक मीनू चिड़िया का परिवार रहता था। मीनू चिड़िया के परिवार में मीनू चिड़िया, उसकी तीन बेटियां और मीनू चिड़िया का पति मानो चिड़ा रहते थे। मानो चिड़ा बहुत ही ज़्यादा कामचोर और आलसी था। मानो चिड़ा हर समय अपने घर में बैठा शराब ही पीता रहता था और कभी-कभी मानो चिड़ा अपने घर पर अपने दोस्तों को बुलाकर शराब की पार्टी करता था। और मानो चिड़े को ये भी शर्म नहीं थी कि मानो चिड़े के घर में तीन-तीन बेटियां हैं। मीनू चिड़िया हर समय अपने पति मानो चिड़े को समझाती रहती थी कि वे ये शराब की आदत छोड़ दे और कोई अच्छा सा काम धाम करे, लेकिन मानो चिड़ा मीनू चिड़िया पर गुस्सा करता और मीनू चिड़िया की बात ना मानता।
आपको बिल्कुल भी शर्म नहीं है, आप अपने ही घर में बैठकर शराब पीते हो और आपको ये भी शर्म नहीं कि हमारे घर में तीन तीन बेटियां हैं, वे ये सब कुछ देखती होंगी तो उन पर क्या असर होता होगा। देखो मीनू चिड़िया, मैं तो इसी घर में बैठकर शराब पीऊंगा, देखता हूँ मुझे कौन रोकता है। और अगर तुम्हें मुझसे कोई तकलीफ है तो तुम अपनी बेटियों को लेकर यहाँ से जा सकती हो। अरे जी, आप ये क्या कह रहे हैं? मैं ये घर छोड़कर कैसे जा सकती हूँ? मैं और मेरी तीनों बेटियाँ ये घर छोड़कर जाएंगी तो वे कहाँ रहेंगी? हमें कौन रहने की जगह देगा?
ठीक है, अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो मेरे मुताबिक रहना पड़ेगा। जैसा मैं कहूँगा बिल्कुल वैसा ही करना पड़ेगा। अगर तुमने कोई भी चूचा करी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा मीनू चिड़िया।
मानो चिड़े की बात सुनकर मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और मीनू चिड़िया को अपनी तीनों बेटियों की भविष्य की चिंता होने लगती है। एक दिन की बात है, एक दिन मानो चिड़ा अपने एक दोस्त को लेकर अपने घर पर आता है और मानो चिड़ा और उसका दोस्त मिलकर खूब मज़े से शराब पीने लगते हैं।
जी, आज तक तो आप इस घर में बैठकर शराब पीते थे और आज तो आप अपने दोस्त को भी इस घर में शराब पिलाने के लिए ले आए हो। आपकी तीन तीन बेटियां हैं, वे भी ये सब कुछ देख रही हैं। तो देखती रहें, मुझे क्या फर्क पड़ता है, मुझे तो अपनी शराब पीने से मतलब है। और हाँ मीनू चिड़िया, मैंने तुमसे कहा था ना कि ज्यादा चूचा मत करना, वरना मैं तुम्हें और तुम्हारी बेटियों को इस घर से बाहर निकाल दूंगा।
मानो चिड़े की ये बात सुनकर मीनू चिड़िया खामोश हो जाती है और वे अपनी तीनों बेटियों से कहती है,
चलो हम चारों कहीं बाहर चलते हैं, शाम तक हम चारों वापस आ जाएंगे।
फिर मीनू चिड़िया अपनी तीनों बेटियों को लेकर वहां से चली जाती है। मीनू चिड़िया एक पेड़ पर अपनी तीनों बेटियों को लेकर बैठी काफी ज्यादा उदास होती है कि वहां पर एक बुलबुल आ जाती है।
मीनू चिड़िया, क्या हुआ? तुम इतनी उदास क्यों हो और यहाँ तुम अपनी तीनों बेटियों को लेकर क्यों बैठी हो? बुलबुल, मैं तुम्हें क्या बताऊं, ये तो घर में बैठकर शराब पीते ही हैं और ऊपर से अपने दोस्तों को भी ले आते हैं। ये सब कुछ मेरी बेटियां देखती होंगी तो इन पर क्या असर होता होगा। बस मुझे अपनी बेटियों के भविष्य की हर वक्त चिंता रहती है। हाँ मीनू चिड़िया, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। अगर तुम्हारी तीनों बेटियां मानो चिड़े को शराब पीता हुआ देखेंगी तो उन पर बहुत बुरा असर होगा। मीनू चिड़िया, अगर मेरा पति शराब पीता होता तो मैं तो उसके साथ कभी नहीं रहती और हमेशा हमेशा के लिए मैं उसे छोड़कर चली जाती। मीनू चिड़िया, चलो मैं चलती हूँ, मुझे भोजन भी जमा करना है, बच्चे मेरा मेरे घर में इंतजार कर रहे होंगे।
ये कहकर वे बुलबुल वहां से चली जाती है।
मैं क्या करूं, अगर मैं अपनी तीनों बेटियों को लेकर उसी घर में रही तो मेरी तीनों बेटियों का भविष्य खराब हो जाएगा। बस मैंने आज से सोच लिया है कि आज से मैं दोबारा अपनी तीनों बेटियों को लेकर उस घर में नहीं जाऊंगी और मैं किसी अच्छे से पेड़ पर घोंसला बना लूंगी और मैं अपनी तीनों बेटियों को लेकर उसी घोंसले में पूरी जिंदगी रहूंगी। कम से कम इस तरह मेरी बेटियों का भविष्य तो खराब नहीं होगा।
फिर मीनू चिड़िया रोजाना काफी ज्यादा मेहनत करती है और काफी सारे तिनके जमा करती है और उन तिनकों से मीनू चिड़िया एक नया घोंसला बनाती है।
कुछ दिनों के बाद मीनू चिड़िया ने दो घोंसले तैयार कर लिए थे, जिसमें मीनू चिड़िया अपनी तीनों बेटियों को लेकर सुकून से रह रही होती है। और इधर ही मानो चिड़े को ना तो अपनी पत्नी और ना ही अपनी तीनों बेटियों की कोई चिंता थी कि वे किस हाल में होंगी। बस मानो चिड़ा हर समय शराब ही पीता रहता था। एक दिन मीनू चिड़िया भोजन जमा करने के लिए जा रही होती है कि मीनू चिड़िया को सामने मानो चिड़ा जाते हुए दिखता है।
ये कहाँ जा रहे हैं? लगता है ये शराब लेने जा रहे होंगे। चलो मैं इनके पीछे पीछे जाती हूँ, देखती हूँ कि आखिर ये शराब का अड्डा किस तरफ है।
फिर मीनू चिड़िया भी मानो चिड़े के पीछे पीछे जाने लगती है। मीनू चिड़िया देखती है कि मानो चिड़ा एक सुराख वाले पेड़ के अंदर चला जाता है। मीनू चिड़िया भी फौरन उस सुराख वाले पेड़ के पास आ जाती है। मीनू चिड़िया उस सुराख वाले पेड़ के अंदर देखती है तो उस पेड़ के अंदर एक बड़ा सा शराब का अड्डा बना हुआ होता है और उस शराब के अड्डे का मालिक एक कालू कौवा होता है।
अच्छा, तो इन सब ने इस पेड़ के अंदर शराब बेचने का अड्डा बनाया हुआ है ताकि किसी को कुछ पता भी ना चले और ये खूब आराम से शराब बेच सकें। मैं अभी जाकर ये सारी बातें मिट्ठू महाराज को बताती हूँ ताकि मिट्ठू महाराज फौरन इस शराब बेचने वाले कालू कौवे को पकड़ लें।
फिर वे मीनू चिड़िया फौरन मिट्ठू महाराज के महल चली जाती है।
मिट्ठू महाराज, मिट्ठू महाराज, मैं आज आपको एक बहुत ही अहम खबर देने आई हूँ।
अच्छा बोलो मीनू चिड़िया, तुम मुझे क्या खबर देने आई हो, जल्दी बताओ।
मिट्ठू महाराज, मैंने अभी देखा है कि जंगल के कोने में एक सुराख वाला पेड़ है। उस सुराख वाले पेड़ के अंदर एक कालू कौवा शराबे बेच रहा है।
अच्छा ऐसी बात है मीनू चिड़िया, तो फिर मैं उस कालू कौवे को शराब बेचते हुए रंगे हाथों पकड़ूंगा। चलो सैनिकों।
फिर मिट्ठू महाराज अपने दो सैनिक लेकर उस शराब के अड्डे के मालिक कालू कौवे को पकड़ने के लिए चले जाते हैं।
सैनिकों, ये वही पेड़ है जिस पेड़ के अंदर कालू कौवा शराबे बेच रहा है। चलो हम जल्दी से जाकर कालू कौवे को पकड़ लेते हैं।
फिर मिट्ठू महाराज और उसके सैनिक उस पेड़ के अंदर आ जाते हैं। कालू कौवा मिट्ठू महाराज को देखकर काफी ज्यादा डर जाता है।
म-म-म- मिट्ठू महाराज, आप यहाँ पर कहाँ से आ गए? आपको यहाँ का पता किसने दिया? कालू कौवे, ये पूरा जंगल मेरा है और तुम मेरे ही जंगल में शराब बेच रहे हो और तुम कह रहे हो कि ये बात मुझे नहीं पता होगी। सैनिकों, इस कालू कौवे को पकड़कर महल ले चलो।
मिट्ठू महाराज उस कालू कौवे को एक पिंजरे में कैद कर देते हैं और उस कालू कौवे को शराब बेचने की सजा मिल जाती है। अब मानो चिड़े ने भी काफी दिनों से शराब नहीं पी थी, क्योंकि मानो चिड़े को काफी दिनों से कहीं से भी शराब नहीं मिल रही थी।
और अब मानो चिड़िया को काफ़ी ज़्यादा पछतावा होने लगा कि उसने मीनू चिड़िया और अपनी तीनों बेटियों के साथ बहुत ही ज़्यादा गलत किया है।
मेरी अब शराब पीने की आदत छूट गई है। मुझे अपने आप पर बहुत पछतावा है। मैंने मीनू चिड़िया और अपनी बेटियों के साथ बहुत ज़्यादा गलत किया है। मुझे उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए।
फिर वह मानो चिड़ा फौरन मीनू चिड़िया के घोंसले में आता है और मीनू चिड़िया से कहता है,
मीनू चिड़िया, मुझे माफ़ कर दो। मैंने शराब पीना छोड़ दी है और मेरी शराब पीने की आदत अब बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। इसीलिए मीनू चिड़िया, मेरे साथ मेरे घर में चलो। मुझे अकेले घर में रहने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता है। इसीलिए मीनू चिड़िया और मेरी बेटियों, चलो मेरे साथ मेरे घर चलो।
अब मानो चिड़ा मीनू चिड़िया और अपनी तीनों बेटियों को लेकर अपने घर में आ जाता है और अब मीनू चिड़िया का परिवार सुकून से रहने लगता है।